आज हम आपके लिए लेकर आए है एकदम टेस्टी और मज़िदार रेस्टोरें स्टाइल चिकन मलाई तिकका की रेसिपी जो के बिना तंदूर बिना अवन के बना करके तैयार करेंगे घर पर बहुत ही आसान तरीके से घर पर ही रखे सामान से बहुत ही आसान तरीके से बनन करिए ताके आने वाली वीडियो का नौटिफेकेशन आपको सबसे पहले मिले तो चलिए फिर इस टेस्टी से मज़िदार चिकन मलाई तिकका की रेसिपी को बनाना स्टार्ट करेंगे आज बनाएंगे एकदम टेस्टी और मज़िदार चिकन मलाई तिकका इसके लिए हमने 500 गिराम चिकन लिया है यह बोल्लेस चिकन है और आप चाहे तो थाई के पिसेस या ब्रेस्ट के पिसेस ले सकते हैं बहुती सॉफ्ट बनते ही चिकन को अच्छे से वाश करके इसका सारा पाने निकाल लिया है और इसमें टेस के तक से बहुत है अधा चममज घंतस मजा दालेंगे बुने हुए जीरे का पावडर ऑधा चममज दालेंगे nhưng गरृम मसाला वाडर कॉसट और पमीजण अधा चंममज दालेंगे दरनेगे है इन मसालों से बहुत ही बड़िया पाइक चमप्ती तदलेंग कई नहीं अजल से किलक्ट बढ़ता है। एक चमप्त टा लेगे अच्छी टालेंगे एक चमप्ताक बांने टालेंगे टालेंगे लएमन मेशें का डालेंगे लाग। पीस्ट और कणा चली है गुष्छ का सुरी मेथी अब हैं अभ अगर हैं पर आपके पास spilled ten dele केमान जूसी में इसमें न्यूंदे तो आपके बैक पास जूस değişक है of आपके सिर्द मुंधा को ऐंड जूस है तो Mhm 3D लेज़ी लिए बहुत भी आपकेस को चिजोर करें लें सारी चीजों को चिकन के साथ अच्छे से, रख दिया है, अब हम इसको रख देंगे, मेरिनेट करने के लिए, एक घंटे के लिए फ्रीज में ठाकर के, और साथ ही हमने इसकी वर भी पानी में बांँ में डाल कर लख दिया है, جिसे के इसकीवर जलते नहीं है, और देखिए चिकन को मेरिनेट करते हुए एक घंटा हो गया है तो हमने इसको फिरीज में से निकाल लिया है और साथ ही इसकी वर भी हमने पानी में से निकाल लिया है ये देखिए इसकी वर को पानी में डालने से क्या होता है ना सोक करने से पानी में ये जो चिकन है ना इसक और देखिए यह हमने इसकीवर लिया है और इसमें हम चिकन के पिसिस को इस तरीके से लगाते जाएँगी जितने पैसे में हम रेस्टोरन में जाकर दो से तीन लोग खाकर आते हैं तो घर पर बनाएंगे तो यह ज्यादा कॉंटिटी में बन जाता है और ज्यादा लोग इसको खा सकते है और खर्ज भी बहुती कम होता है तो देखिए इस तरीके से हम इसकी वर में चिकन को लगा रहे हैं सारे चिकन को इसी तरीके से इसकी वर में लगा कर साइट पर रख देंगे अगर आपके पास में इसकी वर नहीं है तो आप इसको सिधा तवे पर भी सेख सकते है यहां हमने एक पैन ले लिया है नॉस्टिक तो आपने देखा होगा कि हमने मेरिनेट करते वक्त इसमें बिल्कुल भी तेल या ओई नहीं डाला है तो अब हम इस वक्त डाल रहे हैं तो थोड़ा सा तेल गरम हो गया है तो इसमें रखते जाएंगे इस तरीके से चिकन को और इसको हम लो टू मीडियम पर पकाएंगे अच्छे से मसाले चिपक गया है तो आप पलट रहे है और इसको जूसी आफट टेंडर बनाने के लिए हम क्या करेंगे इसको ढखक कर रख देंगे दास मिनट के लिए और बीच बीच में हम इसकी साइट को पलटे रहेंगे देखिए 10 मिनट हो गया है इसको कुक करते अब हम क्या करेंगे इसको सीधा गैस के फ्लैम पर सेख लेंगे जाली वाला स्टेंड ले लिए लिए इतना मज़िदार और टेस्ट ये बनता है ना कि आप तो रेस्टोरेंट और धाबे पर जाकर इसे खाना भूली जाएंगे क्योंकि इसका इतना टेस्ट लाजवाब है और आप इसको अपने हाथों से बना रहे है अपनों के लिए तो इसी तरीके से हमारी रेसिपी को फॉलो कीजिए तो देखिए हमने इसको एकदम बढ़िया करार आने तक के सेख लिया है आप चाहे तो इसको सेख ते वक्त इसके पर बटर लगाएंगे जिसे इसका टेस्ट और भी बढ़ जाएगा गर्मा गरम चिकन मलाई तिक्का को बटर के साथ में इंजॉय कीजिए और रेसिपी पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए शेयर कीजिए फैमिली और फ्रेंड्स के साथ और हमें कॉमेंट करकर बताईए चिकन मलाई तिक्का की रेसिपी आपको कैसी लगी जो हमने आपको एकदम आसान तरीके से बनाना सिखाया है और अगर आपको हमारी रेसिपी में कोई खामिया नजर आती है तो हमें कॉमेंट करकर बताईए कि हमारी इसमें कौन सी गलती हुई है जिसको हम आने वाली रेसि और दुआओं में याद रखिए और गर्मा गरम चिकन मलाई तिक्का को इंजोई कीजिए आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एकदम टेस्टी और मज़िदार डिलीशियस बॉनलेस चिकन फ्राइ की रेसिपी जो के अंदर से एकदम जूसी और उपर से एकदम क्रिस्पी बन करके तयार होता है और साथ ही बनाएंगे एकदम टेस्टी और मज़िदार चटनी जिसका स्वाद आपको हमेशा रहेगा याद और उंगलिया चाटते रह जाएंगे आप इतनी टेस्टी ये चटनी बन करके तयार होगी चिकन फ्राय बनाने के सारे टीप्स और ट्रिक्स आ बेल आइकन को प्रेस करिए और पर किलिक करिए ताकि आने वाली वीडियो का नॉटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले तो चलिए फिर इस टेस्टी से मज़िदार जूसी क्रिस्पी चिकन फ्राय के रेसिपी को बनाना स्टार्ट करेंगे बिसमिल्लाइ रह्मान रहीम अस इस तरीके से सिर्का और नमक डालने से क्या होता है इसके अंदर मसाले अंदर तक जाते है और बहुती टेस्टी और जूसी चिकन बनता है तो इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको रख देंगे हम आदे से एक घंटे के लिए अगर आपके पास में ज्यादा टाइम है और अब हम इसको करेंगे मेरिनेट पहला जरूरी स्टेप हमने कर लिया है जिससे के हमारा चिकन अंदर तक जूसी बनेगा और अब हम इसमें डालेंगे नमक तो नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब चे डालेंगे साथ ही इसमें डालेंगे एक छोटा चमच लाल मिर्च कुटा हुआ दरदरा पौडर और एक चमच हमने कसूरी मेथी ली है इसको हाथों से क्रश करके डालेंगे आधा चोटा चमच डालेंगे चिल्ली फ्लैक्स एक चोथा ही चमच डालेंगे हल्दी पौडर साथ ही इसमें डालेंगे दो टी स्पून अधरक और लहसन का एक टेबरिस्पून बेशन इससे बहुती बढ़िया बाइंडिंग होगी और टेस्टी बनेगा यह सारे मसालों को हाथों से अच्छे से मिक्स कर लिया है देखिए और अम इसको मेरिनेट करने के लिए रखेंगे आदे गंटे के लिए हमने इसकी ब्रैनिंग की है एक है एक मुठी और इसमी डालें हम तीन से चार हरिमिज तो तीखा आप अपने हिसाब से कम या जादा कर सकते हैं और साथ मुझ दालें हम लेसन तो यह हमने पास से च्छे लेसन की कली ली है और रेगुलर नमक जो होता है वो डालेंगे टेस्ट के हिसाब से और 2 चटनी बने करके तैयार है, चटनी हमने बना ली है और देखे यहां चिकन जो है मैरीनेट हो गया है, एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे, और आप देखेंगे कि आपका चिकन जो है, एक दम टेस्टी और फ्लेवर फूल और जूसी बने कर तैयार होने वाला है, इसी पर हमने तेल को अच्छे से गरम कर लिया है चिकन के पीसे को एक एक करके इसमें डालते जाएंगे अगर तेल ठंडा होगा ना तो आपकी कोटिंग जो है उतर जाएगी तेल एकदम अच्छे से गरम होना चाहिए अक्सर आप लोगों को यही शिकायत होती है ना कि आपकी अगर पहले इसमें हम चम्मच चलाने लगेंगे ना इसको अलट पलट करने लगेंगे तो इसकी कोटिंग उतर जाएगी और हमने सिर्के के साथ में इसकी ब्रैनिंग की है ना तो यह बहुत है जल्दी सौफ्ट हो जाएगा टेंडर हो जाएगा बस-पास से छे मिनट लग बात प्रणियोंक प्हाइब कोफे जड़ा ठाल गोड़ार ठाल शुदन काइब के अच्छांगा अधन वाय थेक्षास कई दीकश के रेसिपी। हमारे चैनल पर मौझूद है बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार उनका लिंक मैं आपको उपर दे दूगी तो देखिए हाई फिलेंप पर हमने एक दम क्रिस्पी होने तक चिकन को फ्राय कर लिया है और देखिए कितना बढ़िया कलर आया है और इसकी कोटिंग बिल्कुल भी कैसी नहीं तो अब हम क्या करेंगे चली लिए और इसमें इसको निकाल लेंगे बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार जूसी और मसालेदार क्रिस्पी चिकन फ्राय बनकर करके तयार है तो आप हमारी इस चिकन फ्राय की रेसीपि को जरूर है कि जिए और रेसीप पसंद आए तो इसको फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए और हमें कॉमेंट करकर बताइए कि हमारा ये टेस्टी चिकन फ्राय और साथ में ये टेस्टी चटनी आपको कैसी लगी और ऐसी ही अच्छी अच्छी रेसिपीज देखने के लिए सब्सक्राइब करना भूलिएगा मत हम आद रखिये अल्ला हाफीज